EVM पे कई चुनाव लड़ा चुका हूं, खुद चुनाव लड़ चुका हूं। मैं दो ही बातें EVM की आपको स्पष्ट करता हूं कि EVM से जब वोटिंग चालू होती है तो कोई भी बूथ हो, कहीं भी हो, हर डेढ़ या दो घंटे में उन्हें इलेक्ट्रॉनिक तरीके से इलेक्शन कमीशन को उस बूथ पर उस समय तक कितने वोट पड़े हैं ये भेजना पड़ता है। ये शायद आप लोगों ने भी इलेक्शन कवर किया होगा कि भाई आठ बजे तक की इतनी पोलिंग हुई, दस बजे तक की इतनी पोलिंग हुई, बारह बजे तक की इतनी पोलिंग हुई। और अगर सात बजे तक की पोलिंग एक स्तर तक आ जाती है और अगर हम साठ पैंसठ परसेंट के करीबन माने अमूमन वोट पड़ गया है, पड़ता है, और छह परसेंट का अंतर है, तो ये तो मैं बात मान नहीं सकता कि सात बजे के बाद दस परसेंट वोट पड़ा, मतलब वोट पड़ने का दस परसेंट वोट पड़ा और तब यह आंकड़ा इतना पड़ा। तो अपने में यह आंकड़ा भी एक संदेह की स्थिति पैदा करता है। और विशेषकर ये तब और भी ज्यादा आ, आ, सवाल बन जाता है जब हम राज्यों के स्तर पर देखें। जैसे अगर आप देखें तो आपको लगे पता चलेगा कि Andhra Pradesh में ये नंबर साढ़े बारह परसेंट है। अब साढ़े बारह परसेंट वोट कहां से बढ़ गया, ये बड़े अपने में अचंभे की बात है। उसी तरीके से साढ़े बारह परसेंट Odisha में वोट बढ़ जाता है। अब ये कोइंसिडेंस है कि Andhra Pradesh में, Odisha में भारतीय जनता पार्टी और उसके गठबंधन ने अच्छा किया, अब ये महज कोइंसिडेंस है कि नहीं, ये बात भी आप लोगों के ऊपर मैं छोड़ देता हूं। तो एक तो बात ये सिद्ध हो जाती है कि इन आंकड़ों में अंतर है, जबकि और मैं उस समय भी इलेक्शन में इन्वॉल्व रहा हूं जब बैलेट से काउंट हुआ करता था। मैं आपको बता सकता हूं, तब तो पोलिंग के दो या तीन दिन बाद काउंटिंग हो जाती थी। हम लोगों को फॉर्म्स सत्रह सी मिल जाया करती थी। मैं खुद आपको चौरासी का अनुभव बताता हूं। चौरासी, क्योंकि आज के हिसाब से तो एक समझ लीजिए डायनासोर के युग का टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती थी। हमारे यहाँ पोलिंग हुई, तीन दिन बाद काउंटिंग हुई, अगले दिन उसके दो दिन बाद जब हम लोगों ने काउंटिंग एजेंट्स को फॉर्म दिए तो हमारे पास पूरा नंबर था, कितनी वोटिंग पड़ गई, कितना उसका वोट था। उस समय खैर EVM मशीन का नंबर नहीं होता था। और जब काउंटिंग से हम लोगों ने रिलेट किया तो पाया कि निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट काउंटिंग बिल्कुल मैच कर रही है। तो जब मैनुअल के जमाने में इतनी त-, इतनी हाई तरीके की एक्यूरेसी हुआ करती थी, इलेक्ट्रॉनिक जमाने में जो जाना जाता है अपनी एक्यूरेसी के लिए इतना ज्यादा अंतर हो जाए, कुछ राज्यों में बारह बारह पंद्रह पंद्रह परसेंट का अंतर हो जाए, ये अपने में पूरी की पूरी इलेक्शन प्रक्रिया पर सवाल खड़े करता है।